कैसे हो आप लोग और कैसी चल रही है आपकी पढ़ाई? बिल्कुल सही टाइटल थंबनेल जो जो भी देखे हो बिल्कुल सही देखे हो। इस वीडियो में बात करने वाला हूं heart यानी कि हृदय की क्रियाविधि कैसी होती है, heart से ब्लड किस प्रकार से फुफ्फुस यानी कि लंग्स में जाता है, heart से ब्लड किस प्रकार से पूरे बॉडी में जाता है। सबसे पहले पहली बात आपको बता दें कि जो heart होता है वो 310 ग्राम का होता है, ठीक है। Heart divided by four chamber, heart चार चेंबर में बटा होता है, राइट एट्रियल एट्रियम और राइट वेंट्रिकल और राइट वेंट्रिकल वो सॉरी लेफ्ट वेंट्रिकल और लेफ्ट एट्रियम, चार भागों में बटा होता है। अगर पूछा जाए ये जो heart होता है सर, हृदय होता है, ये चार भागों में क्यों बटा होता है, कोई बताओगे? चार भागों में इसलिए बटा होता है क्योंकि ऑक्सीजनेटेड ब्लड और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को ये अलग करता है। अगर इसके अंदर चार चेंबर नहीं होते तो ऑक्सीजनेटेड और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड एक में मिक्स हो जाता है, एक में मिस जाता, ठीक है। कौन कौन सा ब्लड ये याद रखना, ऑक्सीजनेटेड ब्लड और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, ठीक है। चलो आपको एक बात बता दें, ये छोटे छोटे दो क्वेश्चन बनते हैं, एमसीक्यू बनते हैं, बाय the way कभी आपसे पूछ लें तो आप लोग हंसते हंसते बता देना कि जो लंग्स होता है, लंग्स भी दो होते हैं, एक राइट लंग्स लेफ्ट लंग्स, ठीक है। पूछा जाए heart कहाँ होता है, तो heart छाती के बीचों बीच लेफ्ट लंग्स की तरफ थोड़ा सा झुका हुआ होता है। Heart हमारा ऐसे नहीं होता है, है ना, दिल में हो तुम आंखों में तुम, बोलो तुम्हें कैसे चाहें, ऐसे नहीं होता है सर। कैसे होता है? ए फिस्ट, एक मुट्ठी के समान होता है heart, ठीक है ना, कि बोल दो भैया ऐसे वाला होता है दिल, वाह है नालायक <laughs> है ना। चलिए देखते हैं। तो heart में हमने देखा राइट एट्रियम और लेफ्ट एट्रियम, राइट वेंट्रिकल और लेफ्ट वेंट्रिकल। हम देखते हैं इस साइड का होगा राइट साइड, इस साइड का होगा लेफ्ट। ये साइड देखो राइट दिख रहा है, राइट, उधर साइड का लेफ्ट, ठीक है। हिंदी से क्या पढ़ेंगे? दायां आलिंद बायां नीलय, ठीक है, दायां नीलय बायां नीलय। सबसे पहले हम क्या देखते हैं? सबसे पहले हमने यहाँ पर देखा ये लंग्स है, ये फुफ्फुस है। हम देखते हैं ये है राइट लंग्स, ये है लेफ्ट लंग्स, ठीक है। लेफ्ट लंग्स से ये ब्लड जा रहा है, देखो लंग्स से, फुफ्फुस से ये ब्लड जा रहा है। और ये ब्लड कैसा है? तो ये ब्लड ऑक्सीजन युक्त रुधिर है, ठीक है, यानी कि ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड है, ठीक है, ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड है, ठीक है। हमको पता है कि ऑक्सीजनेटेड ब्लड को कौन ले जाता है, तो वो ले जाती है आर्टरीज, धमनी ले जाती है। लेकिन लंग्स से लेफ्ट एट्रियम, दायां, वो सॉरी बायां आलिंद तक रुधिर को कौन लेकर के जाता है, तो वो लेके जाती है फुफ्फुस सीरा, पल्मोनरी वेन्स, ठीक है। ये मैंने आपको बताया था, एक्सेप्शन है, अपवाद है। तो लंग्स से फुफ्फुस सीरा द्वारा ब्लड कहाँ पहुंचता है, बायां आलिंद में, ठीक है। फिर बायां आलिंद से ब्लड सीधे पहुंचता है बायां नीलय में, लेफ्ट वेंट्रिकल में, ठीक है। फिर ये लेफ्ट वेंट्रिकल से ब्लड महाधमनी के द्वारा, सर किसके द्वारा, महाधमनी के द्वारा पूरे बॉडी में ट्रांसपोर्ट होता है। बॉडी में कहां पर जाता है, बॉडी में जाता है सेल में। सेल क्या करती है, तो सेल इसका, इस ब्लड में जो ऑक्सीजन होता है O2 को ले लेती है और सेलुलर रेस्पिरेशन करती है, कोशिकीय श्वसन करती है, जिसके द्वारा एटीपी ऊर्जा का निर्माण होता है, ठीक है। शरीर में ट्रांसपोर्ट होता है। अब ये जब शरीर में भैया ट्रांसपोर्ट हो गया तो अब ये हो गया, ये यहाँ तक तो था ऑक्सीजनेटेड, लेकिन जब शरीर में ट्रांसपोर्ट हो गया तो ये बन गया ब्लड डीऑक्सीजनेटेड, मतलब खराब हो गया है ना, अब इसमें ऑक्सीजन नहीं रही। तो इसको महासीरा, कौन सी महासीरा इसको क्या करती हैं, ले करके जाती हैं, कहाँ पे डाल देती हैं, राइट एट्रियम में, ठीक है। राइट एट्रियम में महासीरा इसको लेकर के जाकर के डाल देती हैं। फिर सर क्या देखने को मिलता है, राइट एट्रियम से ये जो ब्लड हमको यहाँ पे देखने को मिल रहा था, यही ब्लड सीधे राइट वेंट्रिकल में चला जाता है, ठीक है। ये ब्लड कहाँ पर चला जाता है, तो सर ये ब्लड सीधे राइट वेंट्रिकल में चला जाता है। राइट वेंट्रिकल बोले तो दायां नीले में चला जाता है। और फिर दाएं नीले से ब्लड फुफ्फुस धमनी, जिसको बोलते हैं पल्मोनरी आर्टरी, ठीक है, पल्मोनरी आर्टरी, ठीक है, पल्मोनरी आर्टरी के द्वारा ये सीधे कहां पर चला जाता है, ये सीधे चला जाता है लंग्स में, ठीक है, लंग्स के अंदर। ये दोनों क्या है हमारे, पल्मोनरी आर्टरी और पल्मोनरी वेन्स क्या है, अपवाद हैं, ठीक है, ठीक है ना। बताइए, ये था आपका function of heart, heart की क्रियाविधि, ठीक है, हार्ट किस प्रकार से काम करता है। यदि वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना और कुछ मत करना। नीचे कमेंट बॉक्स में ये कमेंट करके बता देना किस टॉपिक पर वीडियो चाहिए, ह्यूमन ब्रेन, ठीक है, किडनी, नेफ्रॉन की संरचना, एक्सक्रीटरी सिस्टम और डाइजेस्टिव सिस्टम, circulatory system, रेस्पिरेटरी सिस्टम, जितने भी चीज़ें हैं ना उतने सबका वीडियो इस चैनल पर अपलोड है। चैनल पर जाओगे, सर्च करोगे, लास्ट में Bioaman लिख दोगे, सभी वीडियोस आपको मिल जाएंगे। तो चलिए फाइनली आज का वीडियो यहीं तक। तो पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, क्योंकि हमें बदला नहीं बदलाव चाहिए। Wish you all the best, thank you.